Hi everyone and welcome to current affairs funda आज की इस वीडियो में हम लोग 2 set दिखेंगे एक है आपका numeric series और दूसरा है आपका alpha numeric series यह जो set है इसमें आपका एक series और होती है जिसको बोलते हैं आपको alphabet series ठीक है इसमें आप एक और add कर सकते हैं उस set को भी मैं आप तक लेकर आऊंगी जल्दी ही और वैसे में आपकी numeric series और alpha numeric series ही पूछी जाती है जो alphabet series होती है वो थोड़ी सी आपकी मतलब इन दोनों से उसका level थोड़ा सा हाई होता है तो उसको अब देखते हो जाए तर पियो वेगरे की exam में पूछी जाती है और IBPS clerk में SPI clerk में पूछी जाती है RRB पर chances कम होते हैं लेकिन फिर भी आप कोई chance ना ले आप factors रूरू कर जाए अगर आपको Google पर एक set मिल जाए तो और यह मैंने आपको topic बता दिया है इसके अलावा मैं आने वाले parts में इसको भी discuss करूंगी इन दोनों को हम लोग यहां पर तो यह जो दोनों site हैं मैंने practice mock की site से लिए है similar type question के practice के लिए आप लोग इनकी site को visit कर सकते हैं साथ ही इनकी test series को buy कर सकते हैं जो pattern है वो बिलकुल exam level होता है अगर आप इसकी सही से practice करते हैं तो आप बहुत ही अराम से pre and means को qualify कर सकते हैं and please इस video का feedback आप लो comment section में जरूर द नंबर जाता है ठीक एक नंबर तो वो जो आपको मिलने वाला है और 25 आपका negative point है ना तो सवा नंबर बहुत बड़ी बात होती है लोगों का selection 0.25 से भी रुख जाता है तो बहतर है reasoning में आप उस concept को लें जो आपके mind में हमेशा रहे अब यहां पर मैं आपको यह चीज बिल left और right आप by default not के according लेते हैं तो यहां पर आपका यह left end होता है ठीक है और यह होता है right end ठीक यह left end हो गया right end हो गया अब हमेशा ध्यान लखेंगे, यह जो left end और right end है, यह आपके according होता है, ना कि यह alphabets के according, या फिर यह elements के according, left and right नहीं होता है, यह किसके according होता है, यह जो आप left end और right end लिखते हो, यह आपके according होता है, right, alphabets के according यह उल्टा हो जाता है, यह वाला जो left है, जो left-end है, alphabets के according ये right-end होता है और ये जो आपका right-end है, alphabets के according ये left होता है, ठीक है, इसको आप कैसे समझ सकते हो, आप सामने बैठे हो, आप अपने जबने जस्त सामने वाले person के तरफ देखोगे, तो आपका जो right-end है जो आपका right hand है, ठीक है, end नहीं, जो आपका right hand है, वो उसका left होगा, जो आपका left hand है, वो उसका right होगा, ठीक, तो इस तरीके से आप इसे समझ सकते हैं, है न, अब जो plus minus वाली बात होती है, वो मैं आपको यहाँ पर बताती हूँ, जैसे कि आपको बस हमेशा यह ध्यान लख करना है, कि जब भी यह कहते हैं कि left hand से आपका 5 के left bit, two number पे कौन सा आएगा, ठीक है, मतलब left hand से 5 element के left bit, second number पे क्या आएगा, यह आपको बताना है, तो कई लोग सोचते हैं कि left left है, तो plus करना है, या minus करना है, आपको कुछ भी करने की जुरुत नहीं है, आप इसे किस थरी count करना है, left count करना है, यानि कि मैं elements के according कैसे चलूँगा, left is side में चलूँगा, है ना, अगर मैं अपने according left चलूँगा, तो मुझे इस side चलना है, फिर मुझे, जो भी, जब हम इस side चलेंगे, तो उसके बाद हम उस element पर पहुँच जाएंगे, जैसे कि यहां पर दिया गया है 5 तक चलना है आपको, तो जब आप 5 पर पहुच जाएंगे, तो अब आपको 5th element के left लेना है, तो जो left आपका चलना है, वो element का क्या होगा, right होगा, है ना, तो आप क्या करेंगे, उसका left लेंगे, तो उसका left लेंगे, तो आप इस side चलने लगेंगे, तो यह होता है, आपक से ही count कर दिया जाता है, ठीक है, तो अगर आप इसको समझ पा रहे हैं, तो आप इस तरीके से minus करके ले सकते हो, नहीं समझ पा रहे हैं, तो आप इस तरीके से count करके, कि पहले हम left चले, और फिर हम right, इसके right चले, या फिर left चले, उसके according कर सकते हैं, ठीक, तो यह जो होता है कि left plus left दे रखा हो, तो आपको minus करना है, तो वो यह होता है, ठीक है, again अगर इसको थोड़ा सा short में समझाना चाहूं, तो अगर आप देखोगे, given है कि आपका left end से fifth element के third left में कौन सा element है, ठीक है, तो दोनों तरफ left left है, तो लोग बोलते हैं minus कर दो, minus क्यों होता है, क्योंकि पहले आपको left end से fifth element ढूणना है, फिर fifth element के left में चलना है, ठीक, तो इसलिए minus करते हैं, क्योंकि आपको आगे जाने के बाद इसको पीछे वापस आना पड़ता है, ठीक, same आपका right का pattern होता है, कि अगर आपका right, right दे रखा होता है, तो भी minus करते हैं, क्योंकि अगर आपको right end से fifth पर जाना है, और फिर आपको fifth element के right पर आना है, तो उसका right इस side में होगा, तो जब आप वापस आ रहे हो, इसलिए यहाँ पर क्या होता है, minus होता है, ठीक, फ left end से fifth के right में third पर जाना है, तो left end से आप fifth चले, और फिर आपको fifth element के right में जाना है, तो यह अगर आपका left चल दा है, तो उसका यह क्या होगा, right होगा, इसलिए आप आगे के तरफ जा रहे हो, तो क्या करते हैं, यहाँ पर यह plus कर लेते हैं, same concept आपका right end के लिए भी होता ह ठीक, so I hope आपको यह left और right वाला clear हो गया होगा, और clear नहीं हुआ है, तो simple सी चीज है, आप बच इतना ध्यान रखेंगी कि आपका left यह चल दा है, ठीक है, और आपका right यह चल दा है, ठीक, जब आपका left end है, अगर यह side आपका left चल दा है, तो elements का left यह होगा, अगर आपका यहाँ पर यह right चल दा है, तो elements का right यह होगा, बस आपको इतना सा ध्यान रखना है, और बाकी आप कोशन अराम से कर सकते हैं, ठीक, दूसरी जो main बात इस series में याद रखने की होती है, वो यह होती है, कि कब वो elements की बात कर रहा है, कब वो alphabet की बात कर रहा है, कब वो आपका symbol की बात कर रहा है, क्योंकि कई बार ऐसा होता है, वो इस तरीके से बोल देते हैं, कि left end से second alphabet के third to the right में क्या आएगा, ठीक है, तो उन्होंने क्या बोला, second alphabet के, ठीक है, तो second alphabet आपका क्या आया, n आया, या फिर अगर वो बोल दे कि second number के है, तो second number आपका क्या आएगा, eight आ आतारियों की जल्दी वाजी में mistake क्या होती है, तो आप पढ़ते समय ध्यान लखेंगी, कब ये लोग elements बोल दे है, कब alphabet बोल दे है, कब symbol बोल दे है, कब number बोल दे है, ठीक, elements का मतलब क्या होता है, कि ये सब आ गए, उसमें alphabet, number, symbol, सब कुछ आ गए, लेकिन जब alphabet, symbol और number क इनको अलग-अलग करके डिखा जाता है, तो फिरिद किये, इनको अलग-अलग तरीके से ही देखा जाता है, ठीक, अब कोशन पर आ जाते हैं, क्योंकि ज्यादों कोई बाद इसमें नहीं रह गई है, सिदा-सिदा एक चीज और धिहान लख नहीं है, followed मतलब आगे के तरफ precede मतलब पीछे की तरफ, इस तरीके से याद कर लो, P for precede और P for पीछे, ऐसे करके, तो P for पीछे हो गया, तो यानि कि F for आगे होगा है, तो इस चीज को दिहान लख लेना, किसी भी, बोलेंगी, किसी भी element को follow कर रहा है, यानि कि उसके आगे होगा, precede कर रहा है, यानि कि उ immediately precede कर रहे है, letter को, यानि कि आपका pair क्या बनेगा, letter symbol और number का, so देख लो इसको, symbol के according ढूंड लो, क्योंकि symbol कम होते है, तो symbol यहाँ पर है, इसके पीछे letter है, कि नहीं है, यानि कि यह नहीं होगा, symbol यहाँ पर है, इसके पीछे letter है, इसके आगे number है, yes, एक pair यह हो गया, symbol य नहीं होगा, and star में आप देखो कि दुरों तरफ alpha बेटा है, यानि कि यह भी नहीं होगा, तो basically आपको 3 मिलेंगे, 1, 2 and 3, तो 3 मिलेंगे, option number B, correct answer होगा, then next है, if all the numbers are dropped, अगर सारे ही numbers को drop कर दिया जाए, arrangement में से, then which of the following will be fourth element to the right of the seventh element from the left end of the given arrangement, देखो, अब ये left और right वाला आया है, है न, left और right में इन्होंने क्या कहा है, कि पहली बात आपको number को drop करते हुए, चलना है, number को count आपको नहीं करना है, अब इन्होंने क्या बोला है, है कि आपको क्या count करना है, left end से आपको 7th count करना है, और फिर उसकी right में 4th count करना है, यानि कि आप इस साइड से पहले 7th count करोगे, और फिर इसकी right में 4 count करोगे, तो आप आगे की तरफ बढ़ रहे हूँ, तो 7 of 4 कितना हो जाएगा, यहाँपे 11 हो जाएगा, अब आप क्या क करोगे इसको plus करोगे because आगे की तरफ बढ़ रहे हो है ना लेकिन अगर यहीं पर क्या होता यह बोलता कि 7th के left में तो हम क्या करते है इसको minus करते है क्योंकि यह पीछे की और बढ़ता है ना तो 7 और 4 कितना हो गया 11 यानि कि आपको left hand से सीधे 11 count करना है तो 11 count करना है और इसम यहां पर a correct answer होगा option number B okay then next given है in the given arrangement which element is to the 5th to the left of 6th element from the right hand अब इन्होंने क्या कहा है कि पहले आपको right hand से 6 count करना है और फिर उसके left में 5th count करना है यानि कि आपको यहां से चलोगे तो आपको 6 लेना है और फिर आपको आगे की तरफ बढ़ते हुए क्या लेना है हां यहां पर आपको right से पहले 6 लेना है और फिर इसकी left में क्या लेना है फिफ्ट लेना है ठीक तो left आपका जाता है है ना हमारा left this side होता है elements का left this side में होता है तो यहां पर क्या हो जाएगा plus हो रहा है तो 6 और 5 कितना होगे 11 तो क्या यहां पर कुछ ऐसा है कि किसी चीज को drop करना है नहीं करना है यानि कि आपको direct right-hand से 11 करना है तो 11 कर लोगे 123456789 10 और 11 ठीक है तो 11 यहां पर option number be correct answer हो है इन्हें add कर दिया जाए तो उसकी जो half value है वो पता लगानी है तो इनके बीच का number क्या है 8 9 और 9 के बाद आप इसको क्या लिखोगे 4 4 के बाद हो गया 6 then 7 फिर 2 ठीक है वैसे तो आप चाहो इसको लिख सकते हो चाहे आप इसको लगतार count भी कर सकते हो ठीक है लेकिन अग elements के बीच में दिखाई नहीं देता है तो अगर वो छूट जाता है तो दिक्कत होती है और हमेशा से अगर कोशन बनाया जाता है तो आपका जो instruction होते है या आपका जो main part होता है उसमें कुछ ना कुछ इस तरीके का रखा जाता है कि कोशन में हलका सभी अगर साफधानी ना मतब अलर्ट ना रहो तो आपकी जो अंसर है वो गलत हो जाएगा ठीक तो यहां पर आप ध्यान दोगे इसको तो इसको आप प्लस कर लोगे 8 और 9 कितने होगा यहां पर 17, 17, 24, 21, 26, 27, 27, 27 कितने हो गए 34, 34 कितने हो गए 36, 36 का हाफ करो यह कितने होगे 18 option number the correct answer हो ठीक चलिए इसको आप लोगे comment section ने बताईए और फिर मैं move करते हो यहां पर numeric series पर, ठीक है, numeric series यह आगई, इसमें आपको ध्यान लखना होता है कि कब यहां पर यह लोग minus करने की बात कर रहे हैं, कब यहां पर यह लोग plus करने की बात कर रहे हैं, और left and right hand वही रहता है, सेम आपका, left इस तरीके से चलता है, right इस तरीके से चलता है, दूसरा आप लोग ध्यान लखेंगे, कब यह लोग ascending और descending में जो change करने को बोलते हैं, उसमें कब यह लोग digits की बात कर रहे हैं, digits को change करने को बोलते हैं, और कब यह लोग number को change करने के लिए बोलते हैं, ठीक, अगर वो number को given numbers when the sum of the first two digits is subtracted from the sum of the last two digits which number gets the highest value. अब मैं इस टीज़ को थोड़ा सो और clear करना चाहूंगी क्योंकि इस question काफी अच्छा है. एक होता है difference निकालना. ठीक. दूसरा होता है subtract करना. ठीक. अगर आपसे ये बोला जाए कि 1 और 3 के बीच के difference किया है तो आप से सिधा अगर लिख देंगे 2. लेकिन अगर आपसे ये बोला जाए कि 1 में से 3 माइनस करोगे तो answer क्या होगा? तो उसका answer होगा minus 2. ठीक. तो यही difference होता है आपका difference और subtract जो word है उसके बीच का. जब आपका given है subtract तो आप लोग ध्यान लखेंगे कि value plus की आ रही है ये minus की आ रही है लेकिन अगर दिया गया है difference तो कोई फरक नहीं पड़ता कि plus की value हो minus की value आप उसे plus की तरह consider करके चलते हैं तो देखते हैं इसको यहां पर क्या कह रहे हैं कि यानिकि आपको पहले के जो 2 sum है मतलब पहले के जो 2 digit है उनके सम को किस में से minus करना है? पीछे वाले sum में से minus करना है यानिकि पीछे की 2 digit है उनका sum करके आगे वाले के sum में से 3. 3 में से आप 7 को minus करेंगी जो कितना आएगा आपका minus 4. फिर 7 और 4 कितना होगी यह 11, 9, 3, 12. 12 में से 11 minus करोगी, कितना आजाएगा आपका plus का 1 है ना. 6 और 2 कितने होगा 8, 7 और 1, 8. 8 में से 8 minus 0. फिर 3 और 2, 5, 4, 5, 5 में से 5 minus 0. 9, 5, 14, 6, 4, 10 है ना. 10 में से, 6, 4, 10, 9, 5, 14, ठीक है, 10 में से आप 14 माइनस करेंगे, तो कितना आएगा, आपका, माइनस का 4, ठीक, सबसे हाइस्ट वैल्यू फिर किसकी आई है, 1 की, because यह प्लस में आया है, तो आपका correct answer क्या होगा, 4739, राइट, फिर आगे कहे रहे हैं, if all the digits in the number are added for each of the given numbers, then which of the given numbers will yield the highest value, ठीक है, तो यहाँ पर अगर आप digits को add कर लेते, तो इसमें highest value किसकी आईगी, यह आपको बताना है, तो 4, 3, 7, 7, 7, 2, 9, 9, 10, ठीक है, 10, ठीक है, फिर given है, 9, 5, 14, 6, 4, 10, 14, 10, कितने हो गई आपके, 24, ठीक है, तो सबसे बड़ा आपको किसका आ रहा है, 5, 9, 6, 4 का, तो answer क्या होगा, यहाँ पर E, 5, 9, 6, 4, ठीक है, फिर next के रहे है, if the highest digit in the number is multiplied by the lowest digit of the number, which of the number will yield neither a perfect square, nor a perfect cube value, तो यहाँ पर यह क्या रहे है, आपका जो highest number है, उसको आप lowest से अगर multiply कर देते हैं, तो ऐसा कौन सा number है, या फिर ऐसा कौन सा number है आपका, जिसका जो result निकला है, वो ना तो आपका square होगा, ना ही आपका cube होगा, तो अगर आप देखोगे, यहाँ पर आपका highest value क्या है, 4, lowest है 1, तो 4 वन्स आपका क्या होगा 4, यहाँ पर आप देखोगे highest value 9, और यह क्या है, आपकी lowest value 3, तो 9 3 जा आपका 27, फिर यहाँ पर आप देखोगे highest value 7, और आपको square दिख रहे हैं, खाली 7 के अलावा, ठीक, 4 क्या है, 2 का square हो गया, 27 3 का cube हो गया, 4 फिर 2 का square हो गया, 36 आपका 6 का square हो गया है, तो खाली 7 एक ऐसी value है, जो ना किया आपका cube है और ना ही आपका किसी का square, so option number, C correct answer होगा, 6217, फिर यहाँ पर कहा रहे है, if in each of the given number, the first digit is interchange with fourth digit, अगर आपकी first digit जो है, वो fourth से change हो जाए, और second digit जो है, वो third से change हो जाए, यानि कि आप देखोगे, कि इसको इसके संग change करने को बोल दे है, और इसको इसके संग change करने को बोल दे है, then the number presented by which of the given will be the second highest, तो आप second highest क्या होगा, यह आपको बताना है, ठीक, तो second highest करने के लिए, आपको सबको बदलने की जरूरत नहीं है, आप सिर्फ यह देखिए, कि जो आपके पीछे वाली value है, जो आपके पीछे वाली digit है, वो आगे आएगी, तो यहाँ पर जब वो आगे आएगी, तो number बड़ा है, यह छोटा, वो आपको किस से पता चलेगा, पीछे वाली value से, ठीक, तो पीछे वाली आप दो value निकाल लो, जो कि आपकी highest हो, तो दो value कौन सी है, एक तो 9 वाली है न, यह आजाएगी, और फिर क्या है, एक 7, यह आगे आएगी, है न, तो इसमें इन्होंने क्या बोला है, क यहाँ पर आपको यह बताना है कि कौन से number ऐसा है, जो कि second highest होगा, तो highest आपका 9 होगा, second highest क्या होगा, seven होगा, ठीक, यह बाकी की जो पीछे की value है, वो क्या है, आपकी 7 से कम है, एक आगे आएगा, यहाँ चार आगे आएगा, यहाँ दो आगे आएगा, लेकिन आपका 7 ज आपको solve करने की जरुद नहीं होती है, easy से, easy तरीके से, आप उसको ऐसे ही देखकर, आपका answer mark कर सकते हैं, चलिए, इस question का answer आपको आपको कमेंट सेक्शन ने मताईए, सब करेक्ट answer क्या होगा, and इस video को मैं ही पर खतम करती हूँ, all the best for your exam, अच्छे से करना, patience के साथ करना, number of attempts जादा करने है, मैं यह नहीं बोलूँगी, कम करना, accuracy के संग करना, जादा करना, क्योंकि इसके बेना cut-off नहीं निकलेगी, आरा भी की, जादा करना, बट accuracy के साथ करना, okay, so all the best, thanks for watching.